हेलो students, अपना Gurukul यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आपका स्वागत है। डियर students, मेरा नाम है लोकेंद्र राजावत और आज हम देखने वाले हैं हमारे क्लास एट के नवोदय बैच के चैप्टर नंबर वन, जिसका नाम है रैशनल नंबर्स के आर एस अग्रवाल की जो बुक है, जो स्टैंडर्ड बुक होती है, इसके सॉल्यूशंस हम लोग देखने वाले हैं। आज हम लोग एक्सरसाइज जो वन ए है वन ए है जिसके हम लोग एक से लेकर चार तक के क्वेश्चंस के इस वीडियो के अंदर सॉल्यूशंस देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आर एस अग्रवाल की जो बुक है वन ए बुक बुक है उसके एक्सरसाइज वन ए का जो पहला क्वेश्चन है वो है कि S express minus three upon five as a rational number with denominator minus twenty minus thirty thirty five minus forty. अब इसका क्या मतलब है उसको समझते हैं। तो देखो यहाँ पे एक्चुअल में जो ये तीनों क्वेश्चन हैं, इन तीनों क्वेश्चन में जो कॉन्सेप्ट लागू होने वाला है वो कॉन्सेप्ट है हमारा इक्विवेलेंट रैशनल नंबर्स का। तो इसलिए आप लोगों को मैं पहले रिक्वेस्ट करता हूं आप लोगों से कि अगर आप लोगों ने हमारे कॉन्सेप्ट वीडियोस नहीं देखे हैं तो पहले जाके कॉन्सेप्ट वीडियोस को देखिए, वहां पे समझने की कोशिश कीजिए कि इक्विवेलेंट रैशनल नंबर्स क्या होते हैं। उसके बाद में आप लोग इन लेक्चर्स के जो सॉल्यूशंस हैं, जिनके अंदर हम लोग आर एस अग्रवाल के सॉल्यूशंस को देख रहे हैं, इनको आराम से देखिए और आप लोगों को आसानी से ये समझ में आ जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमें क्या करना है, जैसे पहले के बेसिस पे क्या करना है, जैसे माइनस थ्री अपॉइंट फाइव है, हमें क्या बोला है कि इसके डिनोमिनेटर को हमें कितना बनाना है, माइनस का ट्वेंटी बनाना है, ठीक है। साथ में ही सेकंड में क्या बोला है, माइनस थ्री अपॉइंट फाइव के डिनोमिनेटर को हमें कितना बनाना है, माइनस का थर्टी बनाना है। थर्ड में हमें क्या करना है, माइनस थ्री अपॉइंट फाइव के डिनोमिनेटर को हमें थर्टी फाइव बनाना है, ठीक है। और इसके साथ ही लास्ट में हमें क्या करना है, माइनस थ्री अपॉइंट फाइव है, इसके डिनोमिनेटर को हमें माइनस का फोर्टी बनाना है। अब क्या कहना चाहता है उसका मतलब समझो, तुम्हें फाइव से क्या बनाना है, माइनस का ट्वेंटी, तो हमें किसी नंबर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। जब इसको मल्टीप्लाई करोगे तो इसको भी क्या करना पड़ेगा, उसी नंबर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तभी दोनों नंबर्स क्या होंगे, इक्विवेलेंट होंगे। तो होगा क्या, जैसे देखो इसको अगर मैं माइनस के एट से मल्टीप्लाई करूं, माइनस के एट से क्यों कर रहा हूं, क्योंकि मुझे नेगेटिव का, सॉरी माइनस के फोर से, माइनस के एट से नहीं, माइनस के फोर से, तो देखो फाइव फोर जा ट्वेंटी और प्लस माइनस माइनस का ट्वेंटी बन जाएगा। अगर मैंने डिनोमिनेटर को माइनस फोर से मल्टीप्लाई किया है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, न्यूमरेटर को भी माइनस फोर से क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई। तो अब ये जो इसको मल्टीप्लाई करने के बाद में जो नया रैशनल नंबर आएगा वो दोनों इसके इक्विवेलेंट ही होगा, जो कि मैंने यहाँ पे आप लोगों को बताया है कि ये वाली चीज़ें आपको कॉन्सेप्ट वीडियो में समझाइए अच्छे से। तो देखो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, थ्री फोर जा ट्वेल्व, यानी कि देखो हमारा एक नया रैशनल नंबर मिल गया जिसका डिनोमिनेटर कितना है, माइनस का ट्वेंटी है। ऐसे माइनस थर्टी कैसे बनेगा, अगर फाइव को माइनस के सिक्स से मल्टीप्लाई कर दे तो माइनस थ्री को भी माइनस सिक्स से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ऊपर तो हो गया माइनस का एटीन, सॉरी प्लस का eighteen, minus minus plus three six जा एटीन, और नीचे कितना होगा फाइव सिक्स जा थर्टी, प्लस माइनस माइनस का थर्टी। हमें यही बनाना था। ऐसे ही फोर्टी वाले को भी करके देख लेते हैं पहले।
तो ये रहा देखो, तो फाइव को क्या करें, माइनस के एट से मल्टीप्लाई करो तो माइनस के थ्री को भी माइनस एट से मल्टीप्लाई करो, तो ऊपर तो हो गया प्लस का ट्वेंटी फोर और नीचे हो गया माइनस का फोर्टी। I hope ये चीज़ आप लोगों को समझ में आ गई होगी। ऐसे अब थ्री से थर्टी फाइव बनाना है तो इस बार प्लस से ही मल्टीप्लाई कर दो सात से, तो फाइव सेवन जा थर्टी फाइव बन जाएगा। तो न्यूमरेटर को भी क्या करना पड़ेगा, सेवन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो ऊपर बन गया कितना, माइनस का ट्वेंटी वन। तो इसी के साथ हमारा पहला वाला क्वेश्चन खत्म होता है। I hope ये चीज़ आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होगी। सिमिलर ये दोनों क्वेश्चंस भी वैसे ही है। इसके अंदर क्या बोला है कि express minus forty two upon ninety eight as a rational number with denominator, D E N O का मतलब है यहाँ पे डिनोमिनेटर सेवन। अब देखो यहाँ पे डिनोमिनेटर हमारे को कम लाना है, यहाँ पे क्या हो रहा था, बड़ा बनाना था, तो बड़ा बनाने के लिए हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। यहाँ हमें डिनोमिनेटर को क्या करना पड़ेगा, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर दोनों को किसी से डिवाइड करना पड़ेगा। अब वो सोचना पड़ेगा किससे डिवाइड करें, तो डिवाइड किससे करना पड़ेगा, हमें एच सी एफ निकाल लेना है फोर्टी टू और नाइन्टी एट का। जब आप एच सी एफ निकालोगे तो आपको पता चलेगा एच सी एफ कितना आएगा इसका, फोर्टीन आएगा। तो जो एच सी एफ फोर्टीन आ रहा है, ठीक है, हम क्या करेंगे अब इसको, तो मैं बताना चाहता हूँ कि भाई ये देखो ये नंबर हमारा लिखा हुआ था, इसको हमें क्या बनाना है, सेवन बनाना है। तो नाइन्टी एट से सेवन कैसे बनेगा, तो इसका जो भी एच सी एफ आ रहा है फोर्टीन, उससे डिवाइड कर दो। देखो फोर्टीन सेवन या नाइन्टी एट होता है, अगर इसको डिवाइड किया है तो हमें इसको भी क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा। यानी न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को अगर हम सेम नंबर से डिवाइड कर दें तो जो नया नंबर मिलता है रैशनल नंबर, वो भी उसी के इक्विवेलेंट ही होता है। ये हमारा इक्विवेलेंट नंबर्स का, इक्विवेलेंट रैशनल नंबर्स का कॉन्सेप्ट हमें समझाता है, ठीक है। तो यहाँ ऊपर कितने टाइम डिवाइड होगा, माइनस थ्री, नीचे सेवन हो गया, यानी एक नया रैशनल नंबर कितना मिल गया हमारे को, माइनस थ्री अपॉन सेवन, जिसका डिनोमिनेटर कितना बोलना करना था हमारे को सेवन, और ये हमारा हो गया। I hope ये चीज़ समझ में आ गई होगी। इसका जैसा का जैसा क्वेश्चन ये है, तो यहाँ क्या करना है, minus forty eight upon sixty, इस सिक्सटी को हमें फाइव बनाना है, तो हमें क्या करना है, इस फोर्टी एट और सिक्सटी का क्या लेना है, सबसे पहले एच सी एफ लेना है। तो एच सी एफ लोगे तो देखना आप लोगों को पता चलेगा कि ट्वेल्व आएगा। तो हमें इस सिक्सटी को भी ट्वेल्व से डिवाइड करना है और फोर्टी एट माइनस के इसको भी ट्वेल्व से डिवाइड करना है, तो ये माइनस फोर आ जाएगा, नीचे कितना आ जाएगा, फाइव हो जाएगा। तो माइनस फोर अपॉन फाइव क्या है, वो रैशनल नंबर है जो इसको एक्सप्रेस करके बना है और जिसका डिनोमिनेटर कितना है, फाइव है। I hope ये तीनों क्वेश्चंस आप लोगों को समझ में आ गए होंगे। नेक्स्ट स्लाइड पे हम लोग फोर्थ क्वेश्चन को देखते हैं, इसे नोट कर लीजिए। अब हम देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर फोर क्या होगा। तो क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, देखो कि express each of the following rational numbers in standard form. तो सबसे पहले तो स्टैंडर्ड फॉर्म का मतलब समझते हैं। तो स्टैंडर्ड फॉर्म मैंने कॉन्सेप्ट वीडियोज में समझाया था कि स्टैंडर्ड फॉर्म किसी भी रैशनल नंबर की वो फॉर्म होती है जिसके अंदर जैसे p by Q एक रैशनल नंबर है, तो p और q इसके बीच में नो कॉमन फैक्टर, कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होना चाहिए एक के अलावा।
साथ में जो डिनोमिनेटर है वो डिनोमिनेटर क्या होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए। तो हमारा मेजर फोकस यही है कि दोनों को इस तरीके से सोल्व किया जाए कि दोनों का डिनोमिनेटर पहले तो पॉजिटिव बन जाए और साथ में दोनों के अंदर बीच में कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होना चाहिए। तो देखो, तो यहाँ तो देखो इन दोनों क्वेश्चंस में तो डिनोमिनेटर ऑलरेडी क्या है, पॉजिटिव है, तो हमारे को वो काम तो करना ही नहीं है। अब क्या करें, तो हम सबसे पहले स्टेप में क्या करेंगे, ट्वेल्व और थर्टीन इन दोनों का क्या फाइंड करो, एच सी एफ फाइंड करो। जब आप लोग इसका एच सी एफ फाइंड करोगे तो आप लोगों को पता चलेगा कि एच सी एफ कितना आएगा, सिक्स आएगा, क्योंकि सिक्स वो नंबर है जिससे हम दोनों नंबर्स को क्या कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं, सबसे बड़ा नंबर। इसके बाद में क्या करना है हमारे को, इक्विवेलेंट रेशनल नंबर का कॉन्सेप्ट लगाना है, इसको भी सिक्स से डिवाइड कर देना है और इसको भी सिक्स से डिवाइड कर देना है। तो ये माइनस का टू आएगा और ये आ जाएगा यहाँ पे फाइव। तो माइनस टू अपॉन फाइव वो नंबर है जिसमें टू और फाइव के बीच में कोई कॉमन फैक्टर नहीं है वन के अलावा, साथ में इसका डिनोमिनेटर भी कितना है, फाइव है। तो यही हमारा क्या हो जाएगा, फाइनल आंसर हो जाएगा, जो कि स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट हो गया। I hope ये चीज़ आप लोगों को समझ में आ गई होगी। सिमिलरली यहाँ पर भी हमारे को क्या करना है, फोर्टीन और फोर्टी नाइन का एच सी एफ लेना है। जब एच सी एफ लोगे तो आपको पता चलेगा कि कितना आएगा, सेवन आएगा। फिर क्या करोगे, दोनों नंबर्स को सेवन से डिवाइड कर दोगे, इसको भी सेवन से डिवाइड किया, इसको भी सेवन से डिवाइड किया, जो नया रैशनल नंबर आएगा वो इसके इक्विवेलेंट ही होगा, ठीक है। तो यहाँ आ जाएगा माइनस का टू, नीचे आ जाएगा सेवन। तो ये जो हमारा है रिजल्ट आया वही क्या है हमारा आंसर है, ठीक है, जिसके अंदर क्या है स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट हो गया। अब सबसे पहले यहाँ पे माइनस का डिनोमिनेटर क्या है, दोनों केसेस में माइनस क्या है, तो इनको पॉजिटिव बनाना है, तो वो कैसे बनाए, तो देखो इस माइनस सिक्सटी फोर को हम क्या कर सकता हूँ, पहले एक काम करते हैं, दोनों का हम ले लेते हैं एच सी एफ। तो एच सी एफ कितना आएगा, तो देखो मैं निकाल के बता देता हूँ, Twenty four two twelve two six two three three one, sixty four का क्या होगा, two twenty eight two fourteen two seven seven one, ठीक है, सॉरी गलत तो नहीं हो गया, यहाँ गलत कर दिया, यहाँ पे फोर ट्वेंटी एट नहीं आएगा, thirty two sixteen eight two four two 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 one. अब जो कॉमन आ रहे हैं वो देखो, एक कॉमन आ रहा है, दो आ रहा है और तीन आ रहा है, बाकी कोई कॉमन नहीं आ रहा है। इन तीनों को मल्टीप्लाई कर लो तो ये क्या आ जाएगा हमारा एच सी एफ। तो टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, तो एच सी एफ कितना आ गया एट। अब देखो अगर हम एट से डिवाइड करेंगे ना तो नीचे अभी भी नेगेटिव आएगा, तो हम एक काम कर सकते हैं, ऊपर डिनोमिनेटर को भी माइनस एट से डिवाइड कर ले और मतलब न्यूमिनेटर को भी माइनस एट से डिवाइड कर दें और डिनोमिनेटर को भी माइनस एट से। इससे फायदा क्या होगा, माइनस माइनस यहाँ पे डिवाइड होकर क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो नीचे हमें पॉजिटिव ही तो बनाना था, तो ऊपर तो हो गया माइनस का थ्री, क्योंकि ये प्लस का है ये माइनस का है। हमने एक कॉन्सेप्ट पढ़ा था पॉजिटिव और नेगेटिव रैशनल नंबर्स कब आते हैं, तो यहाँ पे क्या होगा, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव हो तो रिजल्ट नेगेटिव आता है, और दोनों अगर सेम साइन हो तो एट एट जा सिक्सटी फोर हो जाएगा, ठीक है। तो यानी कि माइनस हमारा रिजल्ट कितना आया, माइनस थ्री अपॉन एट। यहाँ तो डायरेक्ट ही क्या कर सकते हो, माइनस से तो माइनस डायरेक्ट हो जाएगा। तो आप चाहो तो पहले इसको क्या कर सकते हो, किसी नंबर से मल्टीप्लाई करके वो कर सकते हो। अब दोनों का क्या लो, इनका हमारे को लेना है एच सी एफ। तो जब आप एच सी एफ लेने बैठोगे तो एच सी एफ कितना निकल के आएगा, नाइन, क्योंकि नाइन वो सबसे बड़ा नंबर है जिससे हम क्या कर सकते हैं, थर्टी सिक्स को भी डिवाइड कर सकते हैं और सिक्सटी थ्री को भी डिवाइड कर सकते हैं। तो यहाँ क्या होगा, thirty six divide by nine, यहाँ हो जाएगा sixty three divide by nine, ये फोर टाइम होगा, ये नाइन टाइम हो जाएगा। ये हमारा फाइनल रिजल्ट हो गया। I hope आप लोगों को ये चीज़ें समझ में आ गई होगी, इसको भी आप नोट कर लीजिए। इसी के साथ आज का लेक्चर हमारा खत्म होता है, जिसमें हमने हमारी जो R S Agarwal standard book है इसके एक्सरसाइज वन ए है उसके एक से लेकर चार तक के सॉल्यूशंस हमने देख लिए। आगे के लेक्चर्स में हम लोग बाकी के क्वेश्चंस को भी सोल्व करने की कोशिश करेंगे। इसके साथ ही अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ में। इसके साथ ही आप लोग हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए तथा बेल आइकन को भी दबा लीजिए, जिससे कि आगे आने वाले सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तब तक के लिए thank you.